दोस्तों, आज बनाएँगे हम ब्रेकफास्ट बहुत इजी तरीके से, क्योंकि आज हम घूम के आते हैं तो घूमने के आने के बाद लगता है कि कुछ हल्का फुल्का खाया जाए। तो मैंने सोचा आज सुबह मैं ये ब्रेकफास्ट बना लेती हूँ। तो ये है पत्ता गोभी कैबेज, जो भाई खाने में बहुत अच्छी होती है और खाने भी चाहिए। और इसके बाद इसमें हम डाल लेंगे एक लहसुन। मैंने इसको बारीक बारीक काट लिया है और लहसुन को भी मैं इसमें बारीक बारीक काट लूँगी, क्योंकि लहसुन इसमें डालेंगे तो लहसुन का बहुत अच्छा इसमें टेस्ट आता है। और गार्लिक खा, गार्लिक की अगर तुम कोई भी चीज़ में गार्लिक डालते हो तो उससे उसका टेस्ट बढ़ ही जाता है। और मैंने भी इसको छोटा छोटा कट करके इसमें डाल दिया है। और उसके बाद क्या करेंगे दोस्तों, इसमें डालेंगे एक हरी मिर्च। हरी मिर्च डाल के हम इसको बारीक बारीक काट लेंगे। अब ये हरी हरी मिर्च मैंने इसमें काट ली है, वो इसको भी थोड़ा मोटा मोटा काटेंगे। और दोस्तों बाद में बार बार कोई ना कोई डिस्टर्ब मुझे कर देता है, तो इसलिए आवाज़ थोड़ी सी मेरी कट हो जाती है। तो लेकिन आपने क्या करना है, मिर्च को काट लेना। उसके बाद इसमें बेसिक मसाले जो होते हैं उसी को ऐड करेंगे। थोड़ी लाल मिर्ची, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा धनिया, जीरा, अजवाइन जो आपके पास है वो डाल दीजिए। और उसके बाद इसको कर लेना मिक्स। मिक्स करने के बाद इसमें हम ब्रेड में लगा लेंगे। आप चाहे तो ब्रेड में लगाएँ या फिर कोई बर्गर हो बर्गर में लगा लें, या फिर आप आ, क्या पाव हो उसमें भी लगा लो। और उसको आप चाहे तो इसको आप बेसन के घोल में भी आ, मतलब लगा के डिप करके अच्छे से सेक सकते हो, फ्राई कर सकते हो, पकौड़े बना सकते हो। लेकिन मैं इसका टोस्ट बनाऊंगी। तो इस पर मैंने दोनों ब्रेड पे लगा लिया है और इसके ऊपर एक ब्रेड और रख देंगे। उसके बाद इसमें मक्खन, घी, बटर जो भी आपके पास है वो लगा लीजिए और इसको तवे पे या फिर टोस्टर में सेक के तैयार कीजिए। और ये बहुत इजी तरीके का मैंने ब्रेकफास्ट बनाया है, क्योंकि जब भी हम कहीं से बाहर आते थके होते हैं तो हमें एकदम अच्छा और बढ़िया सा नाश्ता चाहिए होता है, तो वो जल्दी बनने वाला, तो मैंने ये बना के तैयार किया है। तो कैसा लगा मेरा ये ब्रेकफास्ट? अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें। जिन बच्चों को कुकिंग करनी नहीं आती वो इस प्रकार सीख सकते हैं और मैं बहुत इजी तरीके से कुकिंग करना सिखाती हूँ। बाय दोस्तों, अपना ध्यान रखें, वीडियो ऐसे देखते रहें।